राज कपूर और नर्गिस दोनों ही बॉलिवुड के सबसे बड़े सितारे थे। उन्होंने कई फिल्मों में एक साथ काम किया और उनकी जोडी को बहुत पसंद किया जाता था। लेकिन उनकी निजी जिंदगी में कुछ ऐसा हुआ जिसने उनकी प्रेम कहानी को हमेशा के ल राज कपूर और नर्गिस के बीच एक लंबा संघर्ष चला। अंत में राज कपूर ने अपने परिवार के लिए नर्गिस को छोड़ दिया। ये एक बहुत ही दुखत कहानी थी। इस कहानी में कई रोमांचक तत्व हैं। सबसे पहले ये एक प्रेम कहानी है जो दो सब सबसे बड़े सितारों के बीच हुई थी। दूसरा, ये एक ऐसी कहानी है जिसमें प्यार और दुख दोनों शामिल है। तीसरा, ये एक ऐसी कहानी है जिसमें राज कपूर और नर्गिस जैसे दो महान कलाकारों ने अभिनय किया। राज कपूर और नर्गिस की प्रेम कहा यानी 1950 के दशक में शुरू हुई। वे दोनों ही बॉलिवुड के सबसे बड़े सितारे थे और उन्होंने कई फिल्मों में एक साथ काम किया। उनकी जोडी को बहुत पसंद किया जाता था। राजकपूर पहले से ही शादी शुदा थे और उनके दो बच्चे थे। लेकिन नर्गिस को राजकपूर से प्यार हो गया। नर्गिस ने राजकपूर से शादी करने का फैसला किया, लेकिन राजकपूर की पतनी कृष्णा ने इस रिष्टे को कभी भी मंजूरी नहीं दी राज कपूर और नर्गिस के बीच एक लंबा संघर्ष चला दोनों ही एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे लेकिन उनके रिष्टे में कई बाधाएं थी एक बाधा यह थी कि राज कपूर की पत्नी कृष्णा इस रिष्टे को कभी भी मंजूरी नहीं देंगी क्रिष्णा एक धार्मिक महिला थी और वे राज कपूर के इस रिष्टे को गलत मानती थी दूसरी बाधा यह थी कि राज कपूर के बच्चे इस रिष्टे को कैसे लेते हैं यह भी एक चिंता का विशय था राज कपूर नहीं चाहते थे कि उनके बच्चे इस रिष्टे के कारण परेशान हो। तीसरी बाधा यह थी कि राज कपूर और नर्गिस दोनों ही अपने करियर में बहुत व्यस्त थे। उन्हें अपने करियर पर ध्यान देना था और उन्हें अपने रिष्टे पर भी ध्यान देना था। इन सभी बाधाओं के बावजूद राज कपूर और नर्गिस एक दूसरे से प्यार करते रहे। उन्होंने कई बार शादी करने की कोशिश की, लेकिन हर बार कुछ न कुछ गड़बड हो जाता था। अंत में 1960 के दशक में राज कपूर ने अपने परिवार के लिए नर्गिस को छोड़ दिया। यह एक बहुत ही दुखत घटना थी। राज कपूर और नर्गिस की प्रेम कहानी एक ऐसी कहानी है जो आज भी लोगों को रोमांचित करती है। यह एक कहानी है जो हमें प्यार, दुख और बॉलिवुड के रोमांच की याद दिलाती है। झाल